आज इस वीडियो के अंदर कुछ खास डिस्कशन करने वाले हैं regarding NDA and affiliate agreement, इसके अलावा यहाँ पर Crypto, OES की प्रोफाइल एंड इसके अलावा Bank Account और भी दो तीन पॉइंट हैं जो कि आज खास तौर से इसके बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। और ये जितने भी पॉइंट हैं ना, ये सभी धीरे धीरे करके निकलते चले आ रहे हैं, क्योंकि ONPASSIVE धीरे धीरे करके एंड स्टेप बाय स्टेप अपने एक अगले अगले नेक्स्ट नेक्स्ट फेज में जो है चलती चली जा रही है। और वहाँ से हम लोगों को अगला क्या काम करना है, ऐसे बहुत सारे सवाल लोगों के दिमाग में आते रहते हैं। तो आज ऐसे ही कुछ खास इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जिसके बारे में डिस्कशन करने वाले हैं, तो आप शुरू से लेकर लास्ट तक आप ज़रूर बने रहिए, because यहाँ से आपकी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम भी जो है शॉर्ट आउट हो सकती है। दोस्तों मेरा नाम है MANENDRA SINGH GOLA और आप जुड़े हुए हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल से। पहली बार मेरे चैनल पे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। सबसे पहले हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं कि NDA and Affiliate Agreement, इन दोनों में डिफरेंस क्या है। जी हाँ, क्योंकि ये कई लोगों ने जो है सवाल पूछा था कि सर एनडीए में भी हमने साइन किए थे, उसके बाद उसको उसको भी हमने एक्सेप्ट किया था, और इसके अलावा हमारे पास जो Affiliate Agreement आया है इसको भी हमने एक्सेप्ट किया है, इसमें भी रूल्स एंड रेगुलेशंस लिखे हैं, तो दोनों में फ़र्क क्या है? तो भाई सबसे पहली चीज़ तो ये है कि आपको सबसे पहले उसको रीड करना है। सबसे पहले आपको अगर दोनों को अगर आपने सही तरीके से अगर आपने रीड किया होता तो आपको थोड़ा बहुत अंतर ज़रूर पता चल जाता कि दोनों को दोनों में डिफरेंस क्या है। तो मैं आपको यहाँ पे ब्रीफली बता देता हूँ। जो हमारा एनडीए पहले आया था, जब हमने अपना OES बनाया था तो वहाँ पे बिकम एन एफिलिएट पे क्लिक करके हमने अपना एनडीए साइन किया था। तो वो क्या था, जब हमारे पास OES आया था, मतलब हमारे पास इकोसिस्टम आया था, तो वहाँ पे इकोसिस्टम को किस तरीके से हमें चलाना है, उसके कौन-कौन से रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं उसको हमें फॉलो करने हैं। यानी इकोसिस्टम के अंदर ऐसे बहुत सारे फंक्शंस हैं जिसको हम बाहर नहीं कर सकते। इकोसिस्टम के अंदर ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जिसका हम स्क्रीन शेयर नहीं कर सकते या फिर स्क्रीनशॉट करके हम सोशल मीडिया पे अपलोड नहीं कर सकते। ऐसे बहुत सारी चीज़ें वहाँ पे लिखी हुई हैं। तो वो जो एनडीए था हमारा, वो इन टोटल OES के ही रिगार्डिंग था। किसके रिगार्डिंग? OES के ही रिगार्डिंग था, जिससे कि वहाँ पे हमें OES को यूज़ करने से पहले हम वहाँ उसको अच्छी तरीके से पढ़ें। यूज़ तो हमें रोज़ करना है, लेकिन वहाँ पे हमें कौन सा काम नहीं करना है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। ये जो Affiliate Agreement हमारे पास जो आया है, ये Affiliate Agreement ख़ास तौर से ये एफिलिएट बिजनेस करने के पर्पज़ से आया है, क्योंकि हम यहाँ पे एक we are going to start our business, affiliate business. So यहाँ पे सारे के सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस लिखे हुए हैं। अगर हम उन सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस को सही तरीके से रीड कर लेते हैं, पढ़ लेते हैं, तो यहाँ पर आपको एक चीज़ अच्छी तरीके से पता चल जाएगी कि हमें अपने बिजनेस को रन करते समय ये काम नहीं करना है और ये काम अच्छे तरीके से करना है। कौन सा काम नहीं करना है, ये काम करना है, एक एक टर्म उसमें लिखा हुआ है।
तो दोनों का सिर्फ एक ही अंतर है, वो OES के रिगार्डिंग था रूल्स एंड रेगुलेशंस, और यहाँ पे हमारे बिजनेस के रिगार्डिंग है जो हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। हाँ, अब इसको रीड करना ज़रूरी है और आपको रीड खुद ही करना पड़ेगा। कोई भी व्यक्ति या कोई भी यहाँ पर अर्ली वर्ड्स जो हैं वो आपको यहाँ पर रीड करके बताने वाले नहीं है। अब बात आती है यहाँ पे Bank Account की। जिस तरीके से अभी हमारी प्रोसेस धीरे धीरे करके आगे बढ़ रही है, वेरिफिकेशन का काम चल रहा है और हमारा जो एक Bank Account है इसके बारे में भी जो है क्वेश्चंस आने शुरू हो चुके हैं। तो यहाँ पर Bank Account आपके पास होना कंपलसरी है। कौन सा होना चाहिए ये अभी कोई भी पता नहीं है। आपके पास जो भी है वेल एंड गुड, जो भी है आपके पास वही आप लगा दीजिए या वही उसी में ही आप काम करना शुरू कर दीजिए। आगे आने वाले टाइम के अंदर हमें पता चल जाएगा कि हमें कौन सा Bank Account अपने बिजनेस के लिए, एक हायर बिजनेस के लिए जो है रखना है। Saving account, current account, joint account, जो भी आपके पास है, आपको ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी है। अभी आपको सिर्फ और सिर्फ काम शुरू हो रहा है, तो काम को शुरू करने के लिए आपके पास जो भी है वो आप स्टार्ट कर दीजिए। सो इसमें ज़्यादा पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। Crypto से प्रोडक्ट कैसे परचेज करें? बहुत सारे लोगों के पास Crypto करेंसी नहीं है, बहुत सारे लोगों के पास Crypto का अकाउंट नहीं है, बहुत सारे लोग Crypto के बारे में नहीं जानते हैं और उन्होंने अभी तक अपना O-Connect बाय नहीं किया है। तो यहाँ पर Crypto से वो कैसे करें? क्या उनको अपना एक अलग से अकाउंट बनाना ही पड़ेगा तभी वो कर सकते हैं? ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पे आपके पास अगर Crypto अकाउंट नहीं है, किसी दूसरे व्यक्ति को आप अपना पेमेंट शेयर करके, पेमेंट भेज के आप अपना Crypto से अपना पैकेज बाय कर सकते हैं। यहाँ पे आपके लिए कोई भी चीज़ कंपलसरी नहीं है कि आपके पास होगा तभी आप ऐसा कर पाएंगे, नहीं। अगर आपके पास उसके अकॉर्डिंग कैलकुलेशन लगाइए और अपना पेमेंट शेयर कर दीजिए, तो आप एक ट्रस्टेबल पेमेंट जो है, जब पेमेंट शेयर करें तो सही तरीके से और ट्रस्टेबल पर्सन को ही आप वहाँ पे शेयर करें। तो यहाँ पे कोई भी ज़रूरत नहीं है कि हमारे पास जो है, अ, बाइनेंस अकाउंट होना चाहिए या Crypto का कोई भी अकाउंट होना चाहिए, आप किसी से भी मदद ले सकते हैं। हमारा जो पेमेंट है वो कब तक यहाँ पर आ जाएगा, भाई इसके बारे में अभी कोई भी कंफर्मेशन नहीं है कि कब तक आ जाएगा। प्रोसेस इज़ गोइंग ऑन, अभी हमा-, हमारा जो वेरिफिकेशन है वो भी चल रहा है, प्रोसेस चल रही है। यहाँ पे जैसे जैसे स्टेप हमारे आगे बढ़ेंगे, हमें नेक्स्ट अपडेट का, एस मुफारे सर की जो नेक्स्ट अपडेट होगी उसका वेट करना है। इसके अलावा हमारे ये जो 10 दिन एक्सटेंड हुए हैं O-Connect के, तो ये 10 दिन हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये जो 10 दिन हैं इसके अंदर कुछ भी हो सकता है और इसके 10 दिन के कंप्लीट होने के बाद कुछ ना कुछ हमें यहाँ पे एक नई इन्फॉर्मेशन ज़रूर मिलेगी। इसके लिए हमें ज़्यादा वेट नहीं करना है, बस थोड़ा से दिन का और इंतज़ार करना है। हमें नेक्स्ट एस मुफारे सर की जो भी अपडेट आने वाली है उसका वेट करना है। तो पेमेंट को लेकर के आप ज़्यादा पैनिक ना हो, क्योंकि पेमेंट अगर आपका बना है तो आपका विड्रॉल भी लगेगा या फिर लग चुका होगा तो आपके पास ज़रूर आएगा, because this is a business और बिजनेस के अंदर ये सब कुछ होता है।
एक बात यहाँ पे और भी कंफ्यूज करती है लोगों के लिए कि यहाँ पर किसी की प्रोफाइल के नाम में वाइफ का नाम है, लेकिन एनडीए में उनके हस्बैंड के सिग्नेचर हो रहे हैं, तो यहाँ पे क्या उनको प्रॉब्लम हो सकती है क्या? देखिए यहाँ पे प्रॉब्लम हो सकती है या नहीं हो सकती है, ये तो जब हमारा वेरिफिकेशन होगा, मर्चेंट के द्वारा वेरिफिकेशन होगा ना, तो वहाँ पे हमें सब कुछ क्लियर हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे दो सजेशन है जो मैं आप लोगों को देना चाहूँगा। दो सजेशन है। पहली चीज़ ये है कि अगर आपके प्रोफाइल में अगर आपका नाम है तो कोशिश यही करें कि आपका ही सिग्नेचर हो एनडीए में, क्योंकि अगर ये सारी चीज़ें मैच खाती हुई चली जाती हैं, अगर मैच करती हुई चली जाती हैं, तो आगे जो भी प्रोसेस होगी वेरिफिकेशन की, केवाईसी की, तो उसमें कोई भी दिक्कत आने वाली बात नहीं है। यहाँ पे दूसरी चीज़ ये होती है कि अगर आपको थोड़ा सा भी अगर डाउट है, थोड़ा सा भी अगर डाउट है कि यहाँ पर आ, कुछ भी हो सकता है, मे बी मेरा एनडीए सिग्नेचर किसी और का है, नाम किसी और का है, तो आपको मैं दूसरा सजेशन दूंगा, आप सपोर्ट में जा कर के एक बार मेल ज़रूर करिए, सपोर्ट को ज़रूर लिख कर लिख करके पूछिए कि यहाँ पर ऐसा हो सकता है या नहीं हो सकता है, वो इसका आंसर आपको ज़रूर दे देंगे। बा ये बात तो मैं आपसे क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि आप जब अपने इस बैक ऑफिस से जा कर के अपने सपोर्ट को जब टिकट लगाएंगे तो कहीं ना कहीं हो सकता है कि वो सपोर्ट टीम जो है आपके बैक ऑफिस को जो एग्जामिन भी कर ले, तो इसके लिए आपको सपोर्ट से हेल्प एक बार ज़रूर ले लेनी चाहिए। अपने अकाउंट को एक्टिव करने के लिए, O-Connect को एक्टिव करने के लिए अगर आप किसी दूसरे व्यक्ति की सहायता ले रहे हैं तो यहाँ पे एक बात आपको याद रखनी है, एक ट्रस्टेबल पर्सन की ही आप सहायता लें, एक ट्रस्टेबल व्यक्ति की ही आप यहाँ पे मदद लें, ताकि आपका पैसा पूरी तरीके से सुरक्षित रहे। और हाँ, दूसरी चीज़ ये है कि जब भी आप किसी को पैसा दें तो आपके पास सारी की सारी डिटेल्स होनी चाहिए कि आपने कब दिया और क्यों दिया, कौन सा प्रोडक्ट आपने परचेज़ करने के लिए दिया। तो ये सारी की सारी डिटेल आपके पास होनी चाहिए जब तक कि आपका काम पूरी तरीके से ख़त्म ना हो जाए। तो इन सारी चीज़ों का आप ध्यान रखें और अपना O-Connect जो है सही तरीके से आप बाय कर लीजिए समय से पहले। अपनी जो रेस्पॉन्सिबिलिटी है ना, जितने भी हमारे अर्ली वर्ड्स हैं उनको ठीक तरीके से पहचाननी है कि हमारी रेस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, आप कौन हैं, आपको खुद को कैसे मैनेज करना है यहाँ पर, क्योंकि आप एक यहाँ पर ONPASSIVE के अंदर एक कॉमन एक पर्सन नहीं रहे हैं, आप एक अर्ली वर्ड्स हैं और यहाँ पर आपकी एक बहुत बड़ी वैल्यू यहाँ पर लिख चुकी है और आने वाले टाइम के अंदर ये पूरी दुनिया को दिखने वाली है। तो आपको अपनी रेस्पॉन्सिबिलिटी को ठीक तरीके से समझना है और अपने जो एनडीए के अंदर जो भी रूल्स हैं, हमारे Affiliate Agreement के अंदर जो रूल्स हैं उसको फॉलो करना ही करना है। तो बस आपको एक्टिव रहना है, आपको सतर्क रहना है, क्योंकि यहाँ पर कुछ ऐसे लोग हैं जो गलत काम करना शुरू कर दिए हैं। मैं आपको बता रहा हूँ, कुछ ऐसे लोग हैं जिन्होंने लोगों के साथ गलत काम करना शुरू कर दिया है। तो बस ऐसे लोगों से आपको सावधान भी रहना है।
मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर एक और नई अपडेट के साथ। Thank you so much, have a nice day. We are so in it to win it. जीत हमेशा उसी की होगी जिसकी तैयारी अच्छी होगी।